नमस्कार दोस्तों, फाइनली indonesia ने फैसला ले लिया है कि वो जो अपना कैपिटल है jakarta, उसको बदल देगा। 2024 तक बताया जा रहा है कि वहां की जो कैपिटल है वो jakarta से शिफ्ट होकर Nusantara हो जाएगी। तो Nusantara के लिए जो पूरा बिल वगैरह होता है, पार्लियामेंट से पास कराना होता है, वो सब कुछ यहाँ पर indonesia ने कर लिया है। ये आप देख सकते हो, Indonesia names new capital that will replace Jakarta. इसको इस डिटेल से समझेंगे और जानने की कोशिश करेंगे कि एग्जैक्टली यहाँ पर क्या कारण है कि एक देश को अपना जो पूरा कैपिटल है उसी को शिफ्ट करना पड़ रहा है, क्या-क्या इंपॉर्टेंट चीजें हैं, नए कैपिटल की जो लोकेशन है एग्जैक्टली कहां पर है, सब कुछ हम देखेंगे। चलिए आगे बढ़ते हैं, लेकिन उसके पहले अगर आप यूपीएससी या फिर किसी भी exam की तैयारी कर रहे हैं तो आप हमारे ऐप को डाउनलोड कर सकते हैं या फिर study I Q dot com visit कर सकते हैं, वहां से सारी जानकारी आपको मिल जाएगी। इसके अलावा अगर आप एमसीक्यूज अटेम्प्ट करना चाहते हैं तो मेरे इंस्टा पेज पर जा सकते हैं, वहां पर स्टोरीज में आपको सभी एमसीक्यूज मिल जाएंगे। चलिए सबसे पहले हम यहाँ पर देखेंगे एग्जैक्टली अभी हो क्या रहा है, हम इसकी चर्चा क्यों कर रहे हैं। देखिए, अगर हमें अपने देश के अंदर भी कोई भी बड़े चेंजेस करने हैं तो पार्लियामेंट से लॉ पास कराना होता है। उसी को देखते हुए indonesia ने भी यहाँ पर एक बिल को पास कर दिया है जिसके तहत जो कैपिटल है इस समय indonesia की jakarta, उसको शिफ्ट करके बोर्नियो आइलैंड पर जगह है Nusantara, वहां पर कर दिया जाएगा। मैं आपको अब पहले इसकी लोकेशन अच्छे से दिखाता हूं। देखिए यहां पर आपने आसियान देशों के बारे में सुना होगा, association of South East Asian Nations. तो जो साउथ ईस्ट एशियन नेशंस अगर आप देखोगे तो यहाँ पर 10 कंट्रीज आते हैं। तो इसमें जो एक काफी बड़ा देश है indonesia, अब indonesia ध्यान रखना है कई सारे आइलैंड्स में, मतलब करीब बताया जाता है कि 1750 के आसपास आपको टोटल indonesia के अलग-अलग आइलैंड्स मिलेंगे। लेकिन जो तीन सबसे इंपॉर्टेंट बड़े आइलैंड्स हैं, ध्यान रखिएगा, यहां पर आप फर्दर देख सकते हो सुमात्रा, जावा और बोर्नियो आइलैंड। तो यहां पर इस समय जो अगर आप कैपिटल देखोगे तो वो आपको jakarta, जो जावा है, ये वाला जो आइलैंड है जावा, वहां पर jakarta इधर देखने को मिलेगी। लेकिन इसकी कैपिटल बताया जा रहा है कि शिफ्ट करके बोर्नियो आइलैंड पर कर दिया जाएगा। बोर्नियो एक इंपॉर्टेंट इसलिए भी हो जाता है क्योंकि ये जो आइलैंड है बोर्नियो, ये सिर्फ indonesia का नहीं है, यहां पर आपको तीन देश देखने को मिलेंगे। बोर्नियो आइलैंड पर आप देख सकते हो ये वाला जो बड़ा वाला, सबसे बड़ा वाला पार्ट है वो indonesia का है। इसके अलावा सेकंड नंबर पर ये वाला जो पार्ट आप देख रहे हो पूरा, ये आपको मिलेगा मलेशिया का। तो मलेशिया यहां पर भी है और मलेशिया जो है जैसे मैंने बताया यहां पर इस वाले आइलैंड पर भी देखने को मिलता है, बोर्नियो आइलैंड पर। और एक और छोटा सा लेकिन काफी ज्यादा रिच कंट्री है जिसका नाम है ब्रुनेई, अक्सर आप सुनते होंगे, तो ये भी आपको ध्यान रखना है। तीन देश हैं यहां पर। तो ये जो कैपिटल मैं बात कर रहा हूं वो आपको बोर्नियो आइलैंड पर, बोर्नियो आइलैंड पर आप देखेंगे तो indonesia की कई सारे प्रोविंसेस आपको देखने को मिलेंगे। कलीमांतन, कलीमांतन इसको बोला जाता है, यहां पर आप देख पाओगे अगेन east Kalimantan, सेंट्रल हो गया, साउथ हो गया, नॉर्थ हो गया। तो यहां पर ईस्ट जो कलीमांतन है यहीं पर इसके अंदर बताया जा रहा है कि ये कैपिटल जो Nusantara है वो होने वाली है। मतलब कि जो कैपिटल का नाम होगा वो क्या होगा, Nusantara. लेकिन वो कौन से प्रोविंस में होगा, ये होगा east Kalimantan प्रोविंस के अंदर। फर्दर आप देख सकते हो यहां पर करंट कैपिटल Jakarta से इसको शिफ्ट करके यहाँ पर करने की कोशिश की जा रही है। और इसी को देखते हुए जो indonesia के प्रेसिडेंट हैं इस समय joko widodo, उन्होंने इसको लेकर 2019 में ही प्लान को अनाउंस कर दिया था, लेकिन फाइनली जाकर इसका जो बिल वगैरह है, ऑफिशियल जो भी कुछ होना है वो यहाँ पर किया जा रहा है। और विडोडो ने उस समय बेसिकली जो एनवायरमेंटल इशूज है, फाइनेंशियल इनइक्वालिटी है, कई सारी चीज़ों का हवाला दिया था। मैं आपको आगे बताऊंगा वो कारण क्या क्या है। लेकिन यहां पर आप देख सकते हो 2019 में ही joko widodo के द्वारा बोल दिया गया था कि सरकार ने यहां पर इन डेप्थ स्टडी किया है पिछले तीन वर्ष से, और फाइनली यहां पर जो नया कैपिटल है वो east kalimantan में बनाने का यहां पर सोचा है। और इसको लेकर ट्यूसडे को ही, कल की बात है, वहां की पार्लियामेंट से जो भी बिल वगैरह है वो पास किया गया है। अब इस पर्टिकुलर बिल के बारे में अगर मैं आपको बताऊं, एक और चीज ध्यान रखिएगा, इसको लेकर एक कमिटी सेटअप किया गया था। और यहां पर मैं एक चीज इंपॉर्टेंट ध्यान रखना है, Nusantara मैंने आपको बताया जो, वो आपका इसको आई के एन भी बोला जाएगा, शॉर्ट में आई के एन। तो आई के एन बेसिकली क्या है, यही जो नया कैपिटल होने वाला है, capital of the Republic of Indonesia, वो वही है, सेम चीज है, इसका शॉर्ट फॉर्म आई के एन है। और इसको करने के लिए, इसको ऑफिशियली लॉन्च करने के लिए, चेंज करने के लिए फाइनल जो प्रेसिडेंट का डिग्री होता है वो यहां पर पास किया जाएगा। अब जाहिर सी बात है कि जो नया कैपिटल बनेगा उसको लेकर बहुत सारी चीजें करनी होंगी, रिस्पॉन्सिबिलिटी बहुत बड़ी होगी। तो इसको लेकर जो head of the state capital authority हैं उनकी रिस्पॉन्सिबिलिटी होगी, जितनी भी ड्यूटीज हैं, फंक्शंस हैं, डेवलपमेंट है, रिलोकेशन है, वो सारी चीजें वहां पर किया जा सके। और इसके लिए आप देख सकते हो कि अलग से जो लैंड है east kalimantan में, मैंने आपको बताया Nusantara जो पूरा आपका कैपिटल बनाया जाएगा उसके लिए two lakh fifty six thousand hectares of land इसके लिए ऑलरेडी यहां पर सेपरेट रख दिया गया है। और बताया जा रहा है कि 2024 तक इसको ट्रांसफर कर दिया जाएगा, मतलब जो भी कुछ पहला ऑफिशियली होने वाला है वो 2024 में होगा। और उसके बाद से बताया जा रहा है कि indonesia में जितने भी इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशंस हैं, जो भी फॉरेन कंट्रीज के रिप्रेजेंटेटिव्स हैं, जैसे एम्बेसीज वगैरह, सब कुछ आपका वहां पर Nusantara में शिफ्ट किया जाएगा। इसके अलावा अगर हम इस कैपिटल सिटी के विजन की बात करें तो बताया जा रहा है कि वर्ल्ड सिटी विजन के तौर पर इसको बनाने की कोशिश की जा रही है। एक प्रकार से जो सस्टेनेबल सिटी होता है, क्योंकि आज के डेट में अगर आप देखोगे तो यहाँ पर क्लाइमेट चेंज और सस्टेनेबिलिटी की काफ़ी बड़ी दिक्कत होती है, वाटर रिसोर्स को लेकर, फ्लडिंग ना आ जाए, बहुत सारी चीज़ों को देखते हुए यहाँ पर इसको डिजाइन और मैनेज किया जाएगा, ऐसा बताया जा रहा है। फर्दर इसके अंदर बोला गया है कि indonesia की जो फ्यूचर इकोनॉमी है उसका एक ड्राइवर की तरह काम करेगा ये वाला, और एक नेशनल आइडेंटिटी का सिंबल होगा indonesia के लिए, वहां के पूरे लोगों के लिए। इसके अगर बजट की बात करें तो कोई अभी तक डिटेल में बजट नहीं हुआ है, लेकिन जहां तक बताया जा रहा है कि करीब 33 बिलियन डॉलर अप्रॉक्सीमेटली इसके अंदर लगाए जाएंगे इस कैपिटल को बनाने के लिए। और इसके अलावा जितने भी सिविल सर्वेंट्स हैं, मिनिस्टर्स हैं, सबके जो ऑफिसेज हैं, होम्स हैं, सबको शिफ्ट कर दिया जाएगा। और जाहिर सी बात है जो प्रेसिडेंशियल पैलेस है उसको भी नए कैपिटल में शिफ्ट हो जाएगा। अब यहां पर आपके मन में क्वेश्चन आएगा कि आखिरकार क्या इतनी बड़ी जरूरत पड़ पड़ी जिसकी वजह से जो कैपिटल है उसी को वहां पर शिफ्ट करना पड़ रहा है। देखिए, एक जो मेजर रीजन अगर आपसे पूछा जाए तो ध्यान रखना है पोल्यूशन एंड पॉपुलेशन। एक तो पोल्यूशन एक बहुत बड़ा कारण है और दूसरा है पॉपुलेशन। आबादी बहुत ज्यादा jakarta में हो गई थी, जो प्रेजेंट में कैपिटल है jakarta, और, और अगर आप देखोगे तो बहुत सारे जो प्रीवियस इंडोनेशियन प्रेसिडेंट्स हैं उन्होंने कोशिश किया था कि यहाँ पर कैपिटल को शिफ्ट किया जाए, बात चल रही थी, लेकिन वो उतना हो नहीं पा रहा था। 2019 के स्पीच में भी joko widodo ने अपना बोला था कि ये काफ़ी स्ट्रैटेजिक लोकेशन है, अर्बन एरियाज के करीब होगा, indonesia के सेंटर में होगा। जो jakarta है इस समय उसके ऊपर बहुत ज़्यादा बर्डन है, काफ़ी हैवी ट्रैफिक है, governance system, business, finance, trade, service, Indonesia का ज़्यादातर चीज़ें आप देखोगे तो वो वहीं से होता है और jakarta से इस बर्डन को कम करने की आवश्यकता थी, इसी के लिए ये किया गया है। इसके अलावा मैं आपको बता दूं तो जो indonesia की अगर आप इंडिपेंडेंस देखोगे तो 1949 में इंडिपेंडेंट हुआ था। इनफैक्ट uh, इसका जो आज़ादी ये लोग मनाते हैं वो सेवनटीन्थ अगस्त, हमारा फिफ्टींथ अगस्त है, इनका जस्ट दो दिन के बाद आता है सेवनटीन्थ अगस्त। तो 1949 से ही jakarta वहाँ का कैपिटल बना हुआ है और बहुत ज़्यादा ओवर क्राउडेड हो गया है। इनफैक्ट पिछले कई दशकों से अगर आप देखिए तो एक्सट्रीम पॉल्यूशन वहाँ पर देखने को मिलता है, हाई रेट ऑफ पॉल्यूशन मिलता है। अगर विश्व के ज़्यादातर मोस्ट पॉल्यूटेड सिटीज़ में जब नंबर आता है तो jakarta उसमें हमेशा आपको देखने को मिलेगा। तो ये पॉल्यूशन वगैरह के कारण ये एक बहुत बड़ी चीज़ थी। इसके अलावा मैंने आपको बताया इनइक्वालिटी की भी चर्चा होती है। इनइक्वालिटी मतलब एक तो मॉनेटरी टर्म्स में या फिर जो भी सोशो इकोनॉमिक इनइक्वालिटी हो गया, जिस भी टर्म्स में आप देखोगे तो वहां पर jakarta और बाकी अगर आप रीजन से कंपेयर करो, जैसे कि अगर आप देखिए यहाँ पर indonesia का ये पूरा इतना बड़ा फैला हुआ है इसके अलग अलग, लेकिन आप खुद देख सकते हैं कि जावा जो आइलैंड है, सिर्फ ये ये छोटा सा आइलैंड है, बाकी तीन मेन आइलैंड से अगर आप कंपेयर करो, लेकिन ओवरऑल जीडीपी अगर आप देखिए तो 58 परसेंट, सिक्सटी परसेंट करीब जीडीपी अकेले यहीं से आती है। मतलब इसका मतलब क्या हुआ कि ज़्यादातर वेल्थ आपको यहीं पर कंसंट्रेटेड देखने को मिलेगा। और जो कलीमंटन मैंने आपको बताया यहाँ पर, यहाँ पर सिर्फ एट परसेंट जीडीपी आती है। तो फर्दर शिफ्ट करने का एक और कारण बताया जा रहा है कि इनइक्वालिटी वगैरह कम किया जाएगा, कैपिटल शिफ्ट होगा तो वहां पर रिसोर्सेज भी जाएंगे, लोगों का उद्धार भी होगा, ये सारी चीजें भी बताई जा रही हैं। इनफैक्ट अगर jakarta की देखिए, अगर आप उसका एरिया देखोगे jakarta का, it is just 661 square kilometre और पॉपुलेशन वहां पर कितना है, कहीं ज्यादा है इन कंपैरिजन टू कालीमंटन, जहां पर अभी नया कैपिटल बनेगा वहां पर आप एरिया देखिए बहुत ज्यादा है लेकिन पॉपुलेशन काफी कम है, तो उसमें भी थोड़ा सा चेंज लाने की कोशिश की जा रही है। इसके अलावा मैं आपको एक और बहुत इंपॉर्टेंट चीज बताऊं कैपिटल शिफ्ट होने का, वो है sinking capital. Jakarta को sinking capital बोला जा रहा है और बताया जा रहा है कि 2050 आते आते ज्यादातर हिस्सा jakarta का जो कैपिटल है इस समय वो आपका पानी में डूब जाएगा। तो जरूरत था कि उसके पहले ही यहाँ पर एक काफी इंपॉर्टेंट स्टेप लिया जाए, क्योंकि jakarta में आप देखोगे तो वहां पर वो पूरा मल्टीपल कई सारे रिवर से सराउंडेड है, तो फ्लड वगैरह से काफी ज्यादा प्रॉब्लम होती रहती है वहां पर। इनफैक्ट यहाँ पर जो स्टडी वगैरह किया गया था उसमें यही बताया गया था कि यहाँ पर बहुत सारे जो एरियाज हैं जावा के वो आपके पानी में डूब जाएंगे और लगातार डूबते जा रहे हैं, हर साल कुछ सेंटीमीटर आप देख सकते हो यहाँ पर ये डूबते जाते हैं। और इनफैक्ट ये भी बताया जाता है कि डेवलपमेंट की वजह से जो ग्राउंड वाटर का यूटिलाइजेशन किया गया है उसकी वजह से काफी ज्यादा वहां पर दिक्कत हो गई है jakarta में।
तो ये सारे मेन कारण आई होप कि आपको समझ में आ गए होंगे कि आखिरकार क्यों शिफ्ट किया जा रहा है। लेकिन जो नया कैपिटल है उसको लेकर भी थोड़े बहुत कंसर्न्स दिखाए गए हैं एनवायरमेंटलिस्ट और एक्टिविस्ट के द्वारा। बेसिकली अगर आप देखिए तो ये jakarta से जो नया कैपिटल होगा वो it will be around 2300 kilometre दूर यहाँ से इधर तक, ठीक है। तो जो नया कैपिटल है वहां पर बहुत सारा वाटर रिसोर्स और कई सारे जो स्पीसीज हैं, हैबिटेबल टेरेन आपको देखने को मिलेंगे। काफी रिच है फ्लोरा और फौना में। यहाँ बोर्नियो आइलैंड पर जो नया कैपिटल बनेगा काफी रिच है ओवरऑल स्पीसीज में अगर आप देखोगे तो। कई सारे एनवायरमेंटलिस्ट का कहना है कि कैपिटल को शिफ्ट करने की वजह से काफी ज्यादा डिफॉरेस्टेशन होगा, यहाँ पर लोग वहां पर रहने आएंगे, जिसकी वजह से जो एनिमल्स और ट्रीज हैं उनको काफी बड़ा डेंजर और खतरा होने वाला है। और आपको पता ही है कि विश्व के कई सारे हिस्सों में ये, क्योंकि आप देखिए यहाँ पर आपको इक्वेटोरियल क्लाइमेट देखने को मिलेगा, तो काफी ज्यादा घने जंगल वगैरह इस पूरे आइलैंड पर, बोर्नियो आइलैंड और इधर देखने को मिलता है। तो ये एक बहुत बड़ा खतरा बताया जा रहा है कि वहां पर शिफ्ट करके अगेन यहाँ पर हम जो ओवरऑल environment है उसको डिस्ट्रॉय करने की कोशिश कर रहे हैं। और फाइनली जाने से पहले यहाँ पर इसके नाम के बारे में भी बात कर लेता हूं आपसे, Nusantara. तो Nusantara जो है, ये जो नाम बेसिकली दिया गया है ये ओल्ड जावानीज टर्म है। इसका बेसिक मतलब होता है आर्किपेलागो। आर्किपेलागो का मतलब है कि जो आइलैंड्स होते हैं ना कई सारे, उसी को ग्रुप ऑफ आइलैंड्स को कहा जाता है आर्किपेलागो। और बताया जा रहा है कि करीब 80 नेम्स, 80 नाम सोचा गया था कि क्या नया नाम रखना है, उसमें से Nusantara रखा गया क्योंकि काफी फेमिलियर है वहां पर। indonesia के लिए अगर आप देखोगे तो वहां पर इसको याद रखना आसान है, फेमिलियर है वहां के लोगों के लिए, हिस्टोरिकल पर्सपेक्टिव से, सोशियोलॉजिकल, फिलोसॉफिकल एस्पेक्ट से इसको रखा गया है। और ये एक प्रकार से पूरे indonesia को रिप्रेजेंट करेगा, नेशन को रिप्रेजेंट करेगा, इसलिए इसका नाम Nusantara रखा जा रहा है। तो आई होप कि इस पूरे वीडियो के अंदर जो भी कुछ था नए कैपिटल को लेकर indonesia के, वो सब कुछ आपको समझ में आ गया होगा। जाने से पहले एक इंटरेस्टिंग क्वेश्चन, क्या आप बता सकते हैं कि indonesia जो नाम है ना वो इंडिपेंडेंस के पहले 1949 के पहले इसका क्या नाम था? ठीक है, अगर आपकी थोड़ी बहुत हिस्ट्री पता होगी तब आप इसको काफ़ी आसानी से कर पाओगे। चार ऑप्शन है, इसका राइट आंसर आपको पता ही है, मेरे इंस्टाग्राम पर तो मिलेगा ही, वहां पर अगर आप नहीं हो कोई बात नहीं, टेलीग्राम से भी ले सकते हैं इसका सही उत्तर। मैं कई सारे एमसीक्यूज यहाँ पर डालता रहता हूँ स्टोरीज में, आप जाकर प्ले कर सकते हो। बाकी अगर आपको पीडीएफ चाहिए तो टेलीग्राम पर आइए, अलग अलग सोशल मीडिया पर भी आप जुड़ सकते हैं। साथ ही साथ यूपीएससी या फिर किसी भी exam की तैयारी कर रहे हैं तो आप हमारे ऐप को डाउनलोड कर लीजिए। आई होप कि वीडियो आपको पसंद आया होगा। मिलता हूँ आपसे next time, till then thank you very much, see you soon.